तो hello everyone, welcome back to the channel Web4Click. और आज हम बात करने वाले हैं कांच यानी कि गिलास के ऊपर। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जब भी हम ब्लेंडर के अंदर कोई भी ऑब्जेक्ट बनाते हैं तो उसमें हमें सबसे पहले ये ध्यान में रखना पड़ता है कि जो हमारा प्रकाश है वो उस ऑब्जेक्ट पे किस टाइप से असर डाल रहा है। यहाँ पे अगर हम ग्लास की यानी कि कांच की अगर बात करें तो प्रकाश की वजह से ग्लास में दो चीज़ों का असर पड़ता है। सबसे पहला आता है हमारा रिफ्लेक्शन और दूसरा आता है हमारा रिफ्रैक्शन। तो किसी भी ऑब्जेक्ट में प्रकाश की वजह से ये दोनों चीज़ जब पैदा होती हैं तब हमारा वो ऑब्जेक्ट ग्लास की तरह हमको वो दिखाई देता है। तो चलिए सबसे पहले रिफ्लेक्शन की बात करते हैं। जब भी हमारा प्रकाश किसी भी ऑब्जेक्ट पे पड़ता है और वो वापस लौट जाता है तब उस प्रक्रिया को हम कहते हैं रिफ्लेक्शन। रिफ्लेक्शन की वजह से हमारे ऑब्जेक्ट के अंदर आसपास की जो चीज़ें हैं उनकी हमें पिक्चर्स दिखाई देने लगती हैं, यानी कि जो भी आसपास दिखाई दे रहा है वो उसमें एक प्रतिबिंब के रूप में हमें दिखाई देने लगता है। ग्लास के अलावा और भी बहुत सारी ऐसी चीज़ होती हैं जिसमें रिफ्लेक्शन काम करता है, जैसे कि पानी हो गया हमारा, या फिर कोई मेटल जैसे कि स्टील हो गई, या फिर कोई भी चमकदार चीज़ जिसमें आसपास की चीज़ें दिखाई दे रही हैं उसको हम कहते हैं रिफ्लेक्शन। दूसरी हमारी चीज़ आती है रिफ्रैक्शन। जब हमारा प्रकाश ऑब्जेक्ट पे पड़ के बिल्कुल सीधे निकल जाता है तो उसको हम कहते हैं रिफ्रैक्शन। और रिफ्रैक्शन की वजह से चीज़ें हमको ट्रांसपेरेंट दिखाई देती हैं। जितनी प्रकाश की किरणें उसमें सीधे एंगल पे निकल के जाएंगी उतना ही वो चीज़ ट्रांसपेरेंट होती चली जाती है। तो ब्लेंडर के अंदर जब भी हमें किसी ऑब्जेक्ट को कांच बनाना होता है तो उसमें ये दोनों क्वालिटी जो है इसके ऑप्शन हम ऑन कर सकते हैं। अब चलिए चलते हैं और प्रैक्टिकली इसको देख लेते हैं। सबसे पहले हमारे पास ये जो क्यूब है इसको हम यहाँ से डिलीट कर देते हैं। शिफ्ट ए बटन दबाएंगे और यहाँ पे हम ले लेते हैं एक यूवी स्फेयर। इस स्फेयर को सबसे पहले हम स्मूथ कर लेते हैं। मैं यहाँ पे राइट क्लिक लूंगा, शेड स्मूथ पे क्लिक करूंगा तो ये मेरा जो स्फेयर है वो यहाँ पे स्मूथ हो जाएगा। अब हम इसको ग्लास बनाने वाले हैं तो सबसे पहले हम इसके अंदर डालेंगे पहली क्वालिटी जिसका नाम है रिफ्लेक्शन। और रिफ्लेक्शन को देखने के लिए सबसे पहले आपको जाना पड़ेगा मटेरियल में। मटेरियल में क्योंकि मैंने ये नया ऑब्जेक्ट लिया है तो इसलिए मैं यहाँ पे न्यू मटेरियल यहाँ पे क्रिएट कर देता हूँ। इसमें जो सबसे पहला ऑप्शन है सरफेस, इसी के अंदर हमें यहाँ पे ग्लास का एक BSDF दे रखा है जो हमारे ऑब्जेक्ट को सबसे पहली क्वालिटी देगा रिफ्लेक्शन की। ये जितने भी यहाँ पे BSDF दे रखे हैं ये सभी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं और इस समय इसी की यहाँ पे सीरीज चल रही है जिससे आप बड़े-बड़े यहाँ पे टेक्सचर्स बना सकते हैं। तो फिलहाल हम यहाँ पे ग्लास BSDF इस्तेमाल कर रहे हैं। इसको मैं जैसे यहाँ पे क्लिक करूंगा मेरा ग्लास इसमें अप्लाई हो जाएगा।
लेकिन क्योंकि मैं यहाँ पे मॉडलिंग वाले मोड में हूँ तो अभी इस पे जो कलर है हमारा वो यहाँ पे रिफ्लेक्ट नहीं हो रहा है। इसके लिए हम इसके बीच वाले पे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे इसमें हल्का सा मेरा जो ऑब्जेक्ट है वो कुछ धुंधला सा मुझे दिखाई देने लगा है। हल्की सी गिलास की क्वालिटी इसमें आ चुकी है। अब यहाँ पे क्योंकि नोड की सीरीज चल रही है और नोड के लिए हम यहाँ पे काम करते हैं इसमें शेडर के अंदर, तो मैं यहाँ पे शेडर को ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पे जब आप देखेंगे तो इसमें जब मैंने Glass यहाँ पे सेलेक्ट किया था वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे आ चुका है। अब इसकी जो रफनेस है वो यहाँ पे बहुत ज़्यादा हो रही है, तो मैं इसकी रफनेस को यहाँ पे ख़त्म कर देता हूँ। तो आप देखेंगे इसमें जो रिफ्लेक्शन वाली क्वालिटी है वो मेरी यहाँ पे आ चुकी है। इसके जो चारों तरफ का एनवायरनमेंट है वो मुझे यहाँ पे दिखाई देने लगा है। लेकिन ये हमारा इस समय कलर वाले मोड में है। अगर मैं इसके रेंडरिंग वाले मोड में जाऊंगा तो आप देखेंगे यहाँ पे कुछ भी मुझे दिखाई नहीं दे रहा है। और रेंडरिंग वाले मोड में जो भी चीज़ हमें यहाँ पे दिखाई देती है वही हमारी यहाँ पे वीडियो में एक्सपोर्ट होके आती है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे लाइट को जनरेट करेंगे। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे ऑटोमेटिकली मेरी एक लाइट दे रखी है और अगर इसके पीछे का एनवायरनमेंट देखना है तो आपको वर्ड ओपेसिटी को बढ़ा देना है और ब्लरनेस को कम कर देना है, तो आपके पीछे का जो एनवायरनमेंट जो इसमें रिफ्लेक्ट हो रहा है वो भी यहाँ पे आ जाएगा। ये चीज़ें मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। अब यही चीज़ हमें यहाँ पे क्रिएट करनी है, तो उसके लिए हम यहाँ पे पीछे का जो लाइटिंग है वो यहाँ पे सेट कर देता हूँ। उसके लिए बहुत ही सिंपल है, आपको जाना है वर्ड में, यहाँ पे आपको सर्च करना है एनवायरनमेंट टेक्सचर। एनवायरनमेंट टेक्सचर में हमारा एक एच डी आर आई की जो इमेज होती है, जो मेरी फाइल यहाँ पे पड़ी हुई है सिस्टम पे, इसको मैं यहाँ पे सेलेक्ट करूँगा। डबल क्लिक करते ही वो मेरी यहाँ पे सेलेक्ट हो जाएगी और इसको जब मैं इसके कलर से रिप्लेस करूंगा, जो बैकग्राउंड का ग्रे कलर है, तो आप देखेंगे अब मेरा यहाँ पे ये पीछे का जो एनवायरनमेंट है वो यहाँ पे आ चुका है। इसमें अगर आपको लाइट सेट करनी है तो लाइट पाथ के नाम से इसमें आपको एक नोड मिलेगा और इस नोड को हमको यहाँ पे कनेक्ट करना है, लेकिन दो नोड हम एक साथ यहाँ पे कनेक्ट नहीं कर सकते हैं। जैसे ही मैं इसको यहाँ पे कनेक्ट करूंगा पीछे वाला इसमें ऑटोमेटिकली हट जाएगा। तो इसके लिए मैं यहाँ पे इस्तेमाल करूंगा मिक्स शेडर का। जो लोग मेरी पिछली वीडियो देख रहे हैं उन सभी को ये सारे नोड बड़े आस-, आसानी से समझ में आ चुके हैं। यहाँ पे ये जो लाइट पाथ है इसको हम कनेक्ट करेंगे फैक्टर से और ये जो हमारा कलर है इसको हम सबसे पहले शेडर से कनेक्ट कर देंगे। फिलहाल हम जो पीछे का एनवायरनमेंट है, इसका पीछे की जो इमेज है उसको हम यहाँ पे रख लेते हैं और थोड़ी देर के लिए इस वाली लाइट को यहाँ से हटा देते हैं। तो इस तरीके से मेरा यहाँ पे ये Glass नुमा एक बन के आ चुका है, लेकिन अभी भी ये हमारा Glass पूरी तरीके से नहीं बना है। क्यों? इसका रीजन ये है कि Glass की सबसे पहली क्वालिटी होती है रिफ्लेक्शन, यानी रिफ्लेक्शन तो इसमें आ चुका है, चारों तरफ से हमें इसमें जो चीजें हैं वो इसके अंदर दिखाई देने लगी हैं। अब दूसरी जो क्वालिटी है वो है इसमें रिफ्रैक्शन, और रिफ्रैक्शन का मतलब होता है पारदर्शी होना। तो ये इसमें अगर आप इसको गौर से देखेंगे तो इसमें पीछे का कोई भी चीज आपको नहीं दिखाई देगी। और या फिर मैं एक आपको ऑब्जेक्ट लेके इसमें दिखा देता हूँ। यहाँ पे मैं एक स्फीयर ले लेता हूँ इस तरीके से, और इस स्फीयर का साइज मैं एस बटन से कम करूंगा ताकि वो इसके अंदर जाए।
यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो मेरा जो स्फीयर है इसके अंदर बिल्कुल हाइड हो गया है, वो बिल्कुल मुझे इसमें दिखाई नहीं दे रहा है। तो अगर मुझे इसको Glass बनाना है तो सबसे पहले इसको पारदर्शी बनाना पड़ेगा, यानी इसमें दूसरी क्वालिटी डालनी पड़ेगी जिसका नाम है मेरा रिफ्रैक्शन। तो रिफ्रैक्शन को ऐड करने के लिए मटेरियल में आपको जाना है, यहाँ पे मटेरियल जो टैब है, और यहीं पे नीचे की तरफ आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा जिसको मैं थोड़ा सा आगे की तरफ आपको करके दिखा देता हूँ, स्क्रीन स्पेस रिफ्रैक्शन। यही हमारा इसको ट्रांसपेरेंट करने का काम करता है। लेकिन इसके कुछ ऑप्शन यहाँ पे भी होते हैं और दूसरे कुछ ऑप्शन आपको रेंडरिंग में भी मिलेंगे। रेंडरिंग पे अगर आप क्लिक करेंगे इसमें तो यहाँ पे आपको ये वाला ऑप्शन मिलेगा, स्क्रीन स्पेस रिफ्रैक्शन। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे जो ये वाला जो रिफ्रैक्शन है इसको मैं यहाँ पे ऑन करूंगा और उसके बाद मैं दोबारा से रेंडर में जाऊंगा और ये वाला जो रिफ्रैक्शन वाला ऑप्शन है इसको मैं यहाँ से ऑन कर दूंगा। अब यहाँ पे आप देखेंगे मेरा जो Glass है उसमें अभी भी कोई ट्रांसपेरेंसी नहीं आई है। उसके लिए हमारे पास ये जो ऑप्शन है ये वाला ऑप्शन दे रखा है, इसको मैं जैसे ही क्लिक करूंगा आप देखेंगे हल्की सी ट्रांसपेरेंसी इसमें आ चुकी है और इसमें जो अंदर का मेरा जो मैंने ऑब्जेक्ट लिया था वो मुझे अब यहाँ पे दिखाई देने लगा है। तो अब मेरा जो Glass है उसकी क्वालिटी इसमें आ चुकी है। इसमें अगर आप गौर करेंगे तो यहाँ किनारे पे आप देखेंगे कितना इसमें धुंधला धुंधला आपको ये दिखाई दे रहा है। अगर आपको इसको मैनेज करना है, ट्रेस प्राइसेस जो ऑप्शन है इसको आपको फुल कर देना है, इससे ये थोड़ा सा आपका ये इस तरीके से मैनेज हो जाएगा और इसमें जो मेरा Glass है अब वो मुझे कुछ हद तक अच्छी तरीके से दिखाई देने लगा है। Glass का जो ऑप्शन है वो मेरा साइकिल में सबसे बेहतरीन तरीके से काम करता है, लेकिन evee में हल्की सी हमें सेटिंग यहाँ पे बनानी पड़ती है। हमारा जो Glass है वैसे तो वो यहाँ पे बन चुका है, अगर मैं इसको साइकिल में कन्वर्ट करूंगा तो इसकी पूरी क्वालिटी आपको यहाँ पे दिख जाएगी। तो आप देख सकते हैं ये हल्का सा इसमें नॉइजी मुझे दिख रहा है। ये जो नॉइजीपन है ये मेरा ग्राफिक्स कार्ड की डिमांड है जो मेरा कंप्यूटर ग्राफिक्स कार्ड को मांग रहा है। तो फिलहाल मैं रेंडरिंग को ईजी करने के लिए यहाँ पे जो मैक्सिमम सैंपल्स आपके दे रखे हैं चार हज़ार छियानवे, इसको मैं कन्वर्ट कर देता हूँ, कम में रख देता हूँ इसको बस ट्वेंटी के लगभग, और मैक्सिमम सैंपल्स जो हैं इसको मैं यहाँ से घटा के कर देता हूँ पचास। अब मेरा ये साइकिल्स में जो इसकी रेंडरिंग है वो बहुत ही इसमें अच्छी हो जाएगी। इसके बाद मैं डिनॉइज जो है इस पर आप क्लिक कर देंगे तो हल्का सा इसमें जो डिनॉइज आ रहा था अभी आपने देखा वो भी यहाँ पे कवर हो चुका है। अब मैं इसको यहाँ पे आपको रेंडर करके अगर दिखाता हूँ तो यहाँ ऊपर की साइड में आप देखेंगे ये जो यहाँ पे नंबर बढ़ रहे हैं ये मैंने वहाँ पे ट्वेंटी सेट किए थे, इस वजह से ये ट्वेंटी हो गए हैं। अगर यहाँ पे वो चार हज़ार नब्बे ही रहेंगे तो इसमें आपको घंटों लग जाएंगे एक ही इमेज को रेंडर करने में। और ये जो नॉइजीपन है ये नाइनटीन तक आपका रहेगा, जब ये बिल्कुल ट्वेंटी हो जाएगा तो ये बिल्कुल इसको ख़त्म कर देगा।
यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे ही मेरा ये कंप्लीट हुआ, यहाँ पे ये जो इसका क्लियरिटी है वो पूरी तरीके से आ चुकी है यहाँ पे, और इसमें जो जितना भी नॉइजीपन है वो यहाँ पे ख़त्म हो चुका है। तो इस तरीके से रेंडरिंग के बाद ये नॉइजीपन आपको नहीं दिखेगा। यहाँ पे क्लियरली आपका जो Glass है वो यहाँ पे आपको अच्छी तरीके से आपकी वीडियो में बन के आ जाएगा। तो इस तरीके से साइकिल में तो ये मेरा अच्छी तरीके से बन के कंप्लीट हो चुका है, लेकिन अगर मुझे इसको evee में यहाँ पे यूज़ करना है तो evee में मुझे कुछ यहाँ पे फीचर्स और इसमें यहाँ पे ऐड करने पड़ेंगे, यानी कुछ ऑप्शन इसमें और मुझे यहाँ पे लगाने पड़ेंगे। evee में हल्का सा ये आपको धुंधला दिखाई दे रहा है। अगर इस धुंधलाहट को अगर आपको ख़त्म करना है तो वापस मटेरियल में जाना है अपने पुराने ऑप्शन पे, जहाँ पे हमने पहले स्क्रीन स्पेस रिफ्रैक्शन पे ऐड किया था। यहाँ पे मुझे एक ऑप्शन दे रखा है रिफ्रैक्शन डेप्थ, तो एन बटन दबा के अगर आप चेक करेंगे यहाँ पे तो मेरा जो ऑब्जेक्ट है ये दो मीटर का है, यानी इसकी यहाँ से लेके यहाँ तक की जो इसकी ऊंचाई है वो दो मीटर की है, यानी यहाँ से लेके इसके बीच का जो पॉइंट है वो मेरा एक मीटर का है। तो इसकी जो डेप्थ है आपको वो एक मीटर की या उससे अंदर ही रखनी है। इससे अगर आप ज़्यादा कर देंगे या इससे कम कर देंगे तो इसमें ये दिक्कत करेगा। अगर मैं इसको यहाँ पे ट्वेंटी कर देता हूँ तो आप देखेंगे ट्वेंटी मीटर पे इसने जो है बिल्कुल इस Glass का जो ट्रांसपेरेंसी है वो बहुत ही ज़्यादा इसमें कर दी है। अंदर का जो इसमें ऑब्जेक्ट है वो भी इसमें गायब हो चुका है। अगर मैं इसको एक मीटर के अंदर अंदर रखूंगा, मान लीजिए मैं इसको पॉइंट फाइव मीटर रखता हूँ, तो आप देखेंगे इसमें क्लियरली मेरे पास में अब यहाँ पे मेरा जो ऑब्जेक्ट है वो अच्छी तरीके से यहाँ पे दिखाई दे रहा है और इसकी जो ट्रांसपेरेंसी है वो इस हद तक बढ़ चुकी है कि बिल्कुल मेरा जो Glass है वो इसमें रिफ्रैक्शन को ऐड कर चुका है, यानी इसकी ट्रांसपेरेंसी को अच्छी तरीके से यहाँ पे कवर कर चुका है। अगर आप इसमें जो पीछे की इमेज है इसको हटाना चाहते हैं तो यहाँ से डायरेक्टली आपको जाना है वर्ड में, और ये जो लाइट का ऑप्शन जो हमने पहले हटा दिया था इसको हम यहाँ पे फैक्टर से कनेक्ट कर देंगे। तो आप देखेंगे मेरा यहाँ पे जो Glass है वो कितना अच्छी तरीके से यहाँ पे आ चुका है। अब मैं इसको अगर आपको रेंडर करके दिखाऊंगा यहाँ पे, तो सबसे पहले मैं जो कैमरा है उसको उसी एंगल पे सेट करूंगा। यहाँ पे आप देखेंगे अगर मैं जीरो कर रहा हूँ तो ये इसका जो व्यू है वो बिल्कुल ही यहाँ पे डल आ रहा है। तो मैं इसको थोड़ा सा उस व्यू पे सेट कर देता हूँ जहाँ पे इसका जो एंगल है वो थोड़ा सा मुझे अच्छा दिखाई दे। तो कंट्रोल ऑल्ट ज़ीरो से मैं इसको इस तरीके से कैमरे में सेट कर दूंगा। वी के साथ एस बटन से इसको मैनेज करूंगा। कैमरे की सारी सेटिंग्स आपको एपिसोड नंबर 37 और 38 में मिल जाएंगी। तो यहाँ पे जो मेरा कैमरा है वो सेट हो चुका है और आप देख सकते हैं अगर मैं इसको रेंडर करके यहाँ पे आपको दिखाऊंगा तो मेरा जो यहाँ पे kanch है उसका कितना प्यारा लुक मेरे सामने evee मोड में यहाँ पे आ चुका है। तो इस तरीके से आपने देखा glass BSDF की मदद से हमने बड़े आसानी से इसमें Glass को बना दिया। सिर्फ हमने यहाँ पे Glass का नोड ऐड किया है इसमें, इसके बैकग्राउंड में यहाँ पे वर्ड में लाइट ऐड की है और यहाँ पे सिर्फ दो ऑप्शन ऑन किए हैं, स्क्रीन स्पेस रिफ्रैक्शन वाला और यहाँ पे दूसरा ऑप्शन मेरा स्क्रीन स्पेस रिफ्रैक्शन वाला। तो इस तरीके से हम बड़े आसानी से अपने kanch को बना सकते हैं। फिलहाल और भी कुछ इसमें इंटरेस्टिंग चीजों को जान लेते हैं। सबसे पहले अगर रेंडर करके आपको दिखाऊंगा अब इसमें जो बैकग्राउंड में आप ब्लैक कलर देख रहे हैं, अगर आप इस इमेज को सेव करना चाहते हैं तो यहाँ पे सेव एज करके अपने डेस्कटॉप पे आप इसको या कहीं पे भी सेव कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे ग्लोब नाम से इसको सेव कर देता हूँ। अगर आप चाहते हैं कि ये जो इसमें ब्लैक कलर का जो बैकग्राउंड दिख रहा है इसको अगर आप ट्रांसपेरेंट करना चाहते हैं और आप चाहते हैं जहां भी आप ये इमेज को लेके जाएं सिर्फ ये ग्लोब मेरा दिखाई दे, बाकी सारी चीज़ इसमें पीछे की हट जाए, तो उसके लिए हमें थोड़ी सी यहाँ पे एक सेटिंग करनी है। मुझे जाना है रेंडरिंग में और इसमें सबसे नीचे की तरफ मुझे एक ऑप्शन मिलेगा फिल्म का। फिल्म में सिर्फ एक ऑप्शन है ट्रांसपेरेंट, तो जो बैकग्राउंड है इसका ये मेरा इस पे क्लिक करने पे ट्रांसपेरेंट हो जाएगा। और अब मैं इसको यहाँ पे जो रेंडर करूंगा और ये जो इमेज है अगर मैं इसको यहाँ पे सेव करता हूँ और इसका नाम दे देता हूँ ट्रांसपेरेंट, और जैसे ही मैं इसको यहाँ पे सेव करूंगा डेस्कटॉप पे मेरी ये इमेज सेव हो चुकी है। तो पहली इमेज जो मैंने ब्लैक बैकग्राउंड के साथ यहाँ पे सेव की थी वो आप देख सकते हैं पीछे इसमें ब्लैक बैकग्राउंड इस तरीके से यहाँ पे आएगा। लेकिन अगर मैंने ये ट्रांसपेरेंट ऑप्शन ऑन कर दिया इसका, तो इस तरीके से मेरे जो इमेज है वो एकदम ट्रांसपेरेंट आएगी और पीछे का बैकग्राउंड मुझे अब कहीं भी दिखाई नहीं देगा। तो इस तरीके से आप कोई भी इमेज को यहाँ पे सेव कर सकते हैं। फिलहाल मैं इसको यहाँ से बंद कर देता हूँ। अगर आप इसके बैकग्राउंड में ट्रांसपेरेंसी की बजाय कोई कलर इस्तेमाल करना चाहते हैं तो ये चीज़ मैं आपको ऑलरेडी पहले ही बता चुका हूँ। आपको जाना पड़ेगा यहाँ पे वर्ड में, और वर्ड ऑप्शन में सिर्फ आपको एक छोटा सा काम और लाइटिंग में यहाँ पे करना है कि ये जो मेरा यहाँ पे मैंने बैकग्राउंड है इसको मुझे शिफ्ट डी से यहाँ पे डुप्लीकेट कर लेना है और इसको कनेक्ट कर देना है अपने दूसरे शेडर से। इसकी सारी सेटिंग्स मैं एपिसोड नंबर 50 में बता चुका हूँ, अगर आपने नहीं देखा है तो वीडियो लाइटिंग के लिए है, जाके आप देख सकते हैं। तो जैसे ही मैंने इस पे यहाँ पे क्लिक किया, आपने देखा पीछे मेरा ग्रे कलर का यहाँ पे एक एनवायरनमेंट क्रिएट हो गया। अगर मैं इस कलर को चेंज करना चाहता हूँ तो बड़े आसानी से कोई भी यहाँ पे कलर यहाँ पे दे सकता हूँ। ग्रीन स्क्रीन को अगर आपको यूज़ करना है तो ग्रीन स्क्रीन यहाँ पे आप सेट कर सकते हैं अपने किसी भी मॉडल के लिए और उसको वीडियो में या इमेज में यूज़ कर सकते हैं। और इस तरीके से आप कोई भी कलर अपने बैकग्राउंड में यूज़ कर सकते हैं। जब आप इसको रेंडर करेंगे तो पीछे आपका यहाँ पे ये कलर इसके पीछे आ जाएगा। तो फिलहाल मैं ये जो बैकग्राउंड है इसको यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। और चलिए अब अपने दूसरे पॉइंट पे आते हैं। अगर मैंने यहाँ पे ये एक ऑब्जेक्ट बना लिया है, अब मैं चाहता हूँ कि मेरे पास में अगर और भी या मेरे पास में ऑब्जेक्ट्स हैं, मान लीजिए मैं यहाँ पे शिफ्ट ए बटन दबा के एक और यूवी स्फीयर ले लेता हूँ, मूव के बटन से इसको थोड़ा सा इधर मूव कर देता हूँ। इस विंडो को अगर आपको बड़ा करना है, कंट्रोल के साथ स्पेस का बटन दबाऊंगा यहाँ पे, और यहाँ पे अगर मुझे इसकी और भी कॉपी चाहिए तो मैं इसको शिफ्ट डी बटन से एक बार डुप्लीकेट करूंगा और उसके बाद मैं यहाँ पे शिफ्ट आर बटन को जितनी बार चाहूँ दबा के आगे की तरफ इसको डुप्लीकेट को बढ़ा सकता हूँ। अब वापस से मैं कंट्रोल स्पेस बटन दबा के इसको अपनी पुरानी स्क्रीन पे लाऊंगा। अगर मुझे सिंपली एक ही मॉडल में ये यहाँ पे मटेरियल इस्तेमाल करना है जल्दी से, तो उसका बहुत ही सिंपल तरीका ये है कि जहाँ भी आपका ये मटेरियल वाला टैब है, इस पे आपको जाना है, जिसका मटेरियल आपको इस्तेमाल करना है उस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे ये जो ग्लोब आपको दिखाई दे रहा है इसको सिंपली आपको ड्रैग करके ड्रॉप कर देना है जिसमें भी आपको ये यूज़ करना चाहते हैं। जैसे ही इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे वो मटेरियल ऑटोमेटिकली मेरे ग्लोब में यहाँ पे यूज़ हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने इसको स्मूथ नहीं किया था इसलिए हल्के से इसमें पिक्सल्स आ रहे हैं, तो मैं कंट्रोल जेड करके इसको एक बार शेड स्मूथ कर लेता हूँ और बाकी जितने भी हैं सभी को मैं एक बार सेलेक्ट करूंगा और यहाँ पे इनको शेड स्मूथ कर देता हूँ। तो इस तरीके से आपने देखा, अगर मुझे मटेरियल इस्तेमाल करना है तो सिंपली मैं यहाँ से उस ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करूंगा जिसका मटेरियल लेना है और सिंपली यहाँ से ड्रैग एंड ड्रॉप करके इसमें डाल दूंगा। अगर नोड से आपको यूज़ करना है तो ध्यान रहे नोड में आपका ये जो यहाँ पे ये जो मटेरियल होता है ये आपका ऑब्जेक्ट मोड में होना चाहिए, तभी ये मटेरियल इसका कैच करेगा। और ये जो मटेरियल है सिंपली यहाँ पे आपको एक छोटी सी विंडो दिखाई देगी यहाँ पे मटेरियल के नाम से, और यहाँ पे जो ग्लोब है ये छोटा सा जो ग्लोब है इसको मैं ड्रैग एंड ड्रॉप करके यहाँ पे डालूंगा तो ये मटेरियल इसमें ऐड हो जाएगा। अब मैं चाहता हूँ कि ये जो मटेरियल है मेरा इन तीनों या एक से ज़्यादा बहुत सारे ग्लोब हैं सभी में ये एक साथ अप्लाई हो जाए। सबसे पहले मैं इनको यहाँ पे सेलेक्ट करूंगा, उसके बाद मैं शिफ्ट का बटन दबा के उस ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करूंगा जिसका मुझे यहाँ पे मटीरियल यूज करना है। अब मुझे यहाँ पे एक बटन दबाना है कंट्रोल के साथ में एल, और यहाँ पे मुझे एक ऑप्शन मिलेगा लिंक मटीरियल्स। इस पे मैं जैसे क्लिक करूंगा आप देखेंगे कि यहाँ पे जितने भी मैंने ऑब्जेक्ट सेलेक्ट किए हैं सभी में ये मटेरियल अप्लाई हो जाएगा। ध्यान रहे कि ये जो ऑब्जेक्ट है वो मेरा मेन ऑब्जेक्ट है और इसके किसी भी मटेरियल में अगर कोई भी कलर चेंज होता है तो ऑटोमेटिकली सारे मटेरियल्स में ये कलर चेंज हो जाएगा। ये भी मैं आपको आइए करके दिखा देता हूँ। अगर मैं यहाँ पे इसका जो कलर है इसको चेंज करना चाहता हूँ Glass का, तो यहाँ से मैं जो भी कलर यहाँ पे चेंज करूँगा ऑटोमेटिकली सभी में ये यहाँ पे इस तरीके से चेंज हो जाएगा। तो ये एक बहुत ही अच्छा तरीका है, ऑटोमेटिकली सारी चीज़ों में ये मटेरियल यहाँ पे अपडेट होता रहेगा। आप इसमें जो भी काम करेंगे वो ऑटोमेटिकली सभी में अपडेट हो जाएगा। फिलहाल मैं इसको कंट्रोल जेड कर देता हूँ और इसका वापस से मैं अपने व्यू में वापस आ जाता हूँ और बाकी जितने भी मेरे यहाँ पे स्फेयर हैं सभी को मैं यहाँ पे आउटलाइनर से शिफ्ट के साथ मैं सेलेक्ट करूंगा और डिलीट कर दूंगा और ज़ीरो बटन से अपना यहाँ पे अपना पुराने मटेरियल पे आ जाऊंगा। अगर आपको इस मटेरियल को दूसरी किसी फाइल में इस्तेमाल करना है तो आप बहुत आसानी से इसको यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं एसेट ब्राउज़र की मदद से। ये जो ऑप्शन है इसमें एसेट ब्राउज़र पे जाना है, यहाँ पे ये ऑप्शन आपको मिल जाएगा एसेट ब्राउज़र का, इसको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। एसेट ब्राउज़र की फाइल आते ही यहाँ पे आपको जितने भी इसमें मटेरियल होंगे वो फाइल यहाँ पे दिख जाएंगी। और अब इसमें अगर आपको मटेरियल इस्तेमाल करना है तो सिंपली आप यहाँ पे ये जो प्लस का बटन दिखाई दे रहा है इस प्लस के बटन पे क्लिक करना है आपको और यहाँ पे आपको एक नया टैब बन जाएगा। यहाँ पे मैं डाल देता हूँ ऑल मटेरियल्स। अगर मैं इसके अंदर और कैटेगरी बनाना चाहता हूँ, जैसे अलग-अलग मटेरियल वुड की हो गई, मेटल की हो गई, तो उनकी मैं यहाँ पे कैटेगरी बना सकता हूँ। डिलीट करने के लिए डिलीट कैटलॉग राइट क्लिक पे मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर सकता हूँ। फिलहाल मैं ऑल पे क्लिक करूंगा और अपना मटेरियल अगर मुझे सेव करना है तो आप कहीं से भी, या तो आप इधर से जा सकते हैं, ये जो मटेरियल है यहाँ पे राइट क्लिक लेके मार्क सेट कर सकते हैं, या अपने ग्लोब से मार्क सेट कर सकते हैं, या फिर अपने नोड से भी यहाँ पे राइट क्लिक लेके मार्क एसेट यहाँ पे कर सकते हैं। जैसे ही आप इसको मार्क एसेट करेंगे यहाँ पे आपका ये मटेरियल बन जाएगा और किसी दूसरी फाइल में जाके इस मटेरियल को आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ध्यान रहे अलग-अलग मोड में, अगर यहाँ पे आपने देखा मैंने दो मोड में अलग-अलग जगह पे काम किया था, तो यहाँ पे जो मेरी सेटिंग है वो लाइटिंग की सेटिंग है और यहाँ पे जो है वो मेरी मटेरियल की सेटिंग है। अगर आप इन दोनों को यूज़ करना चाहते हैं तो आपको ये दोनों ही यहाँ पे सेव करनी पड़ेंगी। ये मैंने यहाँ पे मटेरियल ऐड कर दिया। अगर मुझे ये लाइटिंग भी यूज़ करनी है तो मैं इस लाइटिंग को भी यहाँ पे इस्तेमाल कर सकता हूँ। सिंपली यहाँ पे राइट क्लिक लूँगा, मार्क एज एसेट यहाँ पे क्लिक करूँगा। अगर मुझे इसका नाम चेंज करना है तो आप पहले यहाँ पे नाम चेंज कर दीजिए इसका, लाइटिंग या एनवायरनमेंट लाइट कुछ भी यहाँ पे डाल देंगे, वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे चेंज हो जाएगी। अब आपको अगर ये मटेरियल किसी दूसरी फाइल में जाके यूज़ करना है तो सिंपली जाके सबसे पहले हम दूसरी फाइल को ओपन करेंगे। यहाँ पे ये जो क्यूब है इसके अंदर वो मटेरियल मैं यहाँ पे ऐड करना चाहता हूँ, तो यहाँ पे सिंपली मुझे एक एसेट ब्राउजर का टैब ओपन कर लेना है, इस पे क्लिक करना है यहाँ पे और एसेट ब्राउजर का ऑप्शन आपको मिलेगा, इस पे आप सेलेक्ट करेंगे तो एसेट ब्राउजर आपका आ जाएगा। तो सबसे पहले आपको पाथ देना है कि कहाँ पे आपकी जो फाइल है आप उस मटेरियल को यूज़ करना चाह रहे हैं। तो यहाँ पे आप प्रेफरेंसेस पे जाना है आपको और यहाँ पे प्लस का एक बटन आपको दिखाई देगा, इस प्लस के बटन पे क्लिक करेंगे तो ये आपसे पूछेगा आपके सिस्टम में वो फाइल कहाँ पे पड़ी है जिसमें आपने मटेरियल सेव कर रखे हैं। तो यहाँ पे मैंने वो फाइल का पाथ ऊपर की साइड में डायरेक्टली कॉपी करके पेस्ट करके देख सकते हैं आप। इस पाथ को सेट करने के बाद में आपको यहाँ पे ऐड एसेट लाइब्रेरी क्लिक कर देना है और ये पाथ यहाँ पे सेट हो जाएगा। और इस वाले फोल्डर में जितनी भी हमारी फाइल पड़ी होंगी सभी के जो भी हमने एसेट ब्राउजर में यहाँ पे यूज़ किए हुए हैं, एसेट ब्राउजर में जो हमने डाल रखी हैं चीज़ें, वो सब यहाँ पे आ जाएंगी। तो इसमें अभी मैंने ये फाइल सेव नहीं की है तो इसका कोई भी ऑप्शन मेरे पास में नहीं आ रहा है। तो सबसे पहले आइए मैं उस फाइल को यहाँ पे सेव कर देता हूँ जिसमें मैंने ये मटेरियल बनाया है। उसके लिए मैं कंट्रोल एस बटन दबाऊंगा और यहाँ पे इस फाइल का नाम दे देता हूँ ग्लोब। ग्लोब नाम से मैंने ये फाइल यहाँ पे सेव की और जैसे ही मैंने ये यहाँ पे सेव की और इसको मैं कंट्रोल एस और कर देता हूँ एक बार, तो इस वाले पाथ में यानी कि मेरा ये जो फोल्डर है इसके अंदर और भी यहाँ पे फोल्डर हो सकते हैं। और इसमें हमारे पास में यहाँ पे ब्लेंडर नाम की एक फाइल फोल्डर है, ब्लेंडर फाइल नाम से, इसके अंदर मेरी ये फाइल पड़ी हुई है। तो ये चीज हमें वहाँ पे चेक करनी है। सबसे पहले हमने यहाँ तक का जो पाथ है वो दे रखा है, इसके अंदर जितने भी फोल्डर होंगे वो सभी मेरे यहाँ पे आ जाएंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरे पास में केवल एक फोल्डर है ब्लेंडर फाइल का। ये दूसरा वाला जो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है ये मेरा दूसरे पाथ की वजह से आ रहा है, जो मेरा ऊपर का जो पाथ यहाँ पे सेव था। तो इसलिए मैं सबसे नीचे वाली जो फाइल है ये मेरा फोल्डर है और जैसे ही मैं इसको यहाँ पे सेलेक्ट करूंगा आप देखेंगे कि मेरा जो यहाँ पे मटेरियल था वो यहाँ पे आ चुका है। अब मटेरियल सिर्फ मुझे ड्रैग एंड ड्रॉप करना है और मटेरियल मेरा इसमें अप्लाई हो जाएगा। इसके लिए मैं यहाँ पे रेंडरिंग वाला जो ऑप्शन है इसको ऑन कर देता हूँ दिखाने के लिए। सबसे पहले लाइटिंग पे आते हैं। लाइटिंग अगर मुझे यूज़ करनी है तो मैं यहाँ पे इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करूंगा और आप देखेंगे कि जो एनवायरनमेंट लाइट थी ऑटोमेटिकली जो उसका पाथ वगैरह जो भी चीज़ यहाँ पे सेट थी वो सब यहाँ पे आ चुका है। अगर आप इसको यहाँ पे शेडिंग वाले एडिटर में जाके देखेंगे, यहाँ पे वर्ल्ड में था हमारा ये लाइटिंग का, तो आप देखेंगे सारी चीज़ें एज इट इज़ यहाँ पे नोड जो है वो मेरा यहाँ पे आ चुका है। तो चलिए अब यहाँ पे अगर हम मटीरियल इस्तेमाल करना चाहते हैं तो अपना मटीरियल यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप कर देंगे इस तरीके से, मटीरियल मेरा इसमें अप्लाई हो जाएगा। लेकिन इसमें सारी सेटिंग्स नहीं आती हैं, जो जो चीज़ें आपने रेंडरिंग की ऑन की थी वो दोबारा से आपको यहाँ पे ऑन करनी पड़ेगी, तभी वो यहाँ पे काम करेंगी। एग्जाम्पल के लिए मैं इसके अंदर आपको यहाँ पे एक यूवी स्फीयर दिखा देता हूँ कि अभी ये समय ये यूवी स्फीयर जो है वो इसके अंदर नहीं दिखाई दे रहा। क्यों? क्योंकि इसका जो रिफ्रैक्शन वाला जो पार्ट है वो मेरा यहाँ पे नहीं आ रहा है। तो यहाँ पे सिर्फ मुझे एक चीज़ ऑन करनी है जिसका नाम है मेरा स्क्रीन स्पेस रिफ्रैक्शन, और इस पे टिक कर देना है। जैसे ही मैं इस पे टिक करूंगा आप देखेंगे ट्रांसपेरेंसी इसमें स्टार्ट हो जाएगी और यहाँ पे जो मैंने अंदर का इसमें जो भी चीज़ है वो यहाँ पे अप्लाई हो चुकी है। इस तरीके से कोई भी मटेरियल आप एक फाइल से ले जाके दूसरी फाइल में यूज़ कर सकते हैं, लाइटिंग को यूज़ कर सकते हैं, जो भी चीज़ आपको चाहिए वो आप यहाँ पे सेव करके इस्तेमाल कर सकते हैं। फिलहाल मैं इस फाइल को यहाँ से बंद कर देता हूँ। अब वापस से हम अपनी फाइल पे आ चुके हैं। अब दोबारा से मैं यहाँ पे जाऊँगा और थ्री डी व्यू पोर्ट पे क्लिक करूँगा ताकि मेरा जो ऑब्जेक्ट है वो यहाँ पे आ जाए। तो इस तरीके से काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो आपने देखी, किस तरीके से हम इसमें इमेज को ट्रांसपेरेंट बनाते हैं, किस तरीके से बैकग्राउंड में कलर इस्तेमाल करते हैं, किस तरीके से अपने मटेरियल को किसी दूसरे ऑब्जेक्ट में इस्तेमाल करते हैं। तो ये तो था हमारा Glass. अब चलिए अपने नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं और देखते हैं कि अगर हमें Glass का मिरर बनाना है तब हमें यहाँ पे क्या करना पड़ेगा। मिरर के अलावा और भी बहुत सारी इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं जो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा और ये सभी चीज़ें आपको बहुत ज़्यादा काम में आने वाली हैं, जिसको मैं प्रैक्टिकली आपको प्रोजेक्ट बना के दिखाऊंगा। नेक्स्ट वीडियो के बाद हम लेके आएंगे कार्टून की ऑडियो रिकॉर्डिंग की वीडियो, जिसकी बहुत ज़्यादा डिमांड आ रही है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye.
If you like this video, please like, share, and subscribe.